तो हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Graduation Me First Division लाने के लिए मतलब कितना नंबर चाहिए या कितना परसेंटेज चाहिए, क्योंकि हम लोग का पार्ट वन पार्ट टू हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। पार्ट थर्ड और अभी चल रहा है, क्योंकि पार्ट थर्ड हम लोग का पच्चीस में कंप्लीट होगा। पार्ट थर्ड का एडमिशन भी स्टार्ट हो गया है, क्योंकि हम लोग का पार्ट वन पार्ट टू और पार्ट थर्ड तीनों को मिलाकर हम लोग का पूरा जो रिजल्ट आता है हम लोग का, तो उसमें हम लोग का फर्स्ट सेकंड और थर्ड डिवीजन दिया जाता है। तो इस वीडियो में हम आपको पूरे डिटेल से बताने वाले हैं कि किस तरह आप कितना नंबर लाइएगा तो आप first division आइएगा या सेकंड डिवीजन आइएगा। तो आप वीडियो के पूरे अंत तक बने रहेंगे। अगर आप मालूम है कि ऑनर्स में जो पार्ट थर्ड के ऑनर्स में कितना नंबर चाहिए या कितने ऑनर्स पेपर होते हैं या ऑनर्स पेपर के कितने एग्जाम होते हैं, तो उसके लिए मैं एक वीडियो बना चुका हूं, वो भी जाकर आप देख सकते हैं। मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑल पर सेट कर लीजिएगा। और अभी तक मेरे टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को करते हैं शुरुआत। तो यहाँ पर बिहार स्टेट यूनिवर्सिटी है, जो कि आप कोई भी यूनिवर्सिटी है बिहार के, आप कोई भी यूनिवर्सिटी है, अगर सेशन 22 से 25 के पार्ट थर्ड में अगर passing marks को देखेंगे तो आपको पूरे यहाँ पर सब्जेक्ट और मार्क्स फुल, जो फुल मार्क्स है आपको हुए और passing marks तीनों। जैसे ऑनर्स में आपका 400 नंबर के पार्ट थर्ड में आपको ऑनर्स पेपर होगा, जिसमें से अगर आपका कोई भी ऑनर्स पेपर में प्रैक्टिकल होगा तो आपको 300 नंबर का होगा और 100 नंबर के केवल आपका प्रैक्टिकल होगा। उसके बाद से अगर पासिंग मार्क देखा जाए ऑनर्स के तो आपको 180 या 135 के आसपास में लाना होगा, ठीक है। यहीं पर जीएस में देखें तो हम लोग जीएस का एक पेपर होगा, सबका होगा एक पेपर, जो कि 33 पासिंग नंबर उसमें चाहिए 33, ठीक है। और यहीं पर हम लोग ईयर बाई देख लें, ईयर बाई फुल मार्क्स और डिवीजन और second division, third division, first division, second division, third division. तो यहाँ पर जैसे फर्स्ट ईयर में 200 नंबर का आपका ऑनर्स होता है, उसमें से आपको 120 नंबर लाना होगा, ठीक है। अगर 120 नंबर लाते हैं तो आप first division में आइएगा। अगर आप एक मतलब केवल 90 नंबर लाते हैं तो आप सेकंड डिवीजन फर्स्ट ईयर के ऑनर्स में, सेकंड ईयर के ऑनर्स में आपको वही है फुल मार्क्स में आपको 200 नंबर में 120 और तो 120 लाइएगा तो आप first division, अगर फिर 90 नंबर लाइएगा तो आप सेकंड डिवीजन में आ जाइएगा। अगर इससे कम लाते हैं, 90 नंबर से कम लाते हैं तो आपका थर्ड डिवीजन में दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको जो है ए, जो पार्ट थर्ड में आपका 400 नंबर का होगा, पार्ट थर्ड में आपको पूरा जो होगा 400 नंबर का अगर प्रैक्टिकल है, अगर कोई भी ऑनर्स प्रैक्टिकल वाला होगा तो उसमें आपको 300 नंबर का हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको first division लाने के लिए आपको 240 नंबर चाहिए और first division आइएगा। अगर आपको उससे कम आ रहा है, जैसे 180 आ रहा है तो आप सेकंड डिवीजन में गिना जाइएगा। अगर 180 से भी अगर आपको कम आ रहा है मार्क्स तो आप एक थर्ड डिवीज़न में आ जाइएगा और उससे भी कम आ गया तो आप सीधा प्रमोटर या तो फेल हो जाइएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको टोटल जो है आपको यहाँ पर जो ऑनर्स का पेपर होगा 800 का होगा और फर्स्ट सेकंड डिवीज़न मिलाने के लिए आपको यहाँ पर टोटल 480 और सेकंड डिवीज़न के लिए मतलब यहाँ पर आपको 360, यानी कि आपका जो टोटल मार्क्स है ऑनर्स का पेपर का वो 800 के है, उसमें से अगर 480 नंबर लाते हैं तो आप first division आते हैं और 360 नंबर लाते हैं तो आप सेकंड डिवीज़न आते हैं। अगर 360 से आपका कम है तो फिर वही है फर्स्ट फेल या प्रमोटेड। यहाँ पर आपको जो फॉर first division मतलब परसेंटेज यानी 60 परसेंटेज आपको होना चाहिए, ये मतलब तो मार्क्स तो आपका first division, और यहाँ पर मतलब 45% है तो आपका मतलब सेकंड डिवीज़न में आ जाइएगा। और यहाँ पर final of final if get less than मतलब यहाँ पर अगर 45% से कम आ रहा है तो आप फेल हो जाइएगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। अगर कोई भी डाउट हो रहा है कोई भी कॉलेज से रिलेटेड तो आप प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं और।